एपिसोड के स्टार्ट में हम लोग यहाँ पे पूरे पूरे यहाँ पे किंगडम को देखते हैं जो कि काफ़ी बड़ा दिख रहा होता है। नेक्स्ट में हम लोग को एक पुडिंग दिखाई जाती है जिसके बारे में यहाँ पे ब्लेड सोच रहा होता है, बोल रहा होता है ये क्या चीज़ थी जो कि इतनी ज़्यादा सॉफ्ट और यहाँ पे स्क्वीजी टाइप थी, जिसमें यहाँ पे खूब बताती है कि इसको पुडिंग कहते हैं एंड ये काफ़ी डिलीशियस थी। और यहाँ पे एमरिस पूछती है कि तुम लोग वापस से ये पुडिंग खाना चाहोगे, जिसपे यहाँ पे सोफी उसको बोलती है कि अगर मेरे को मिली तो मैं ज़रूर से खाऊँगी। बाकी फिर हम लोग को यहाँ पे एक घोड़ा गाड़ी दिखाई जाती है जो कि यहाँ पे फंस चुकी थी एक रास्ते के बीच में। एंड उसको एमरिस देख के बोलती है कि अगर यहाँ से जाने में दिक्कत हो रही हो तो तुम लोग मेन रूट ले सकते हो। इसके बाद हम लोग को सामने एक लड़की दिखती है जो कि बोल रही होती है हाँ हाँ मेरे से गलती होगी, इसको मैं इधर से लाई, मैं मेन रूट से इसको ले जाऊँगी। एंड यहाँ पे एमरिस बोलती है कि ये तो तुम तो वही मशहूर स्पोर्ट्समैन हो ना जो यहाँ पे जंग लड़ते हैं। तो उसने बोला हाँ मैं हूँ तो सही। इसके बाद यहाँ पे ब्लेड बोलता है डियोन है तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? इसके बाद यहाँ पे डियोने बोलती है कि ग्रेट हीरो आप यहाँ पे कैसे? एंड ये सुनते ही ब्लेड भागते भागते जाता है, उसका मुँह दबा देता है, बोलता है कि यहाँ पे किसी को नहीं पता कि मैं ग्रेट हीरो हूँ, तो अपना मुँह बंद रखना, ठीक है। इस पे डियोने बोलती है हाँ मैं समझ गई। अब यहाँ पे एवरेस्ट पूछती है कि क्या तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो, जिसपे यहाँ पे ब्लेड बोलता है कि हाँ शायद से और शायद से नहीं। इसके बाद यहाँ पे डियोने बताती है कि हाँ मैं ग्रेट मतलब ब्लेड से बहुत पहले मिली थी। एंड भाई वो यहाँ पे काफ़ी नर्वस दिख रही थी। बाकी ब्लेड बोलता चलो ये सब छोड़ो। एंड मेरी बात करते हैं कि जो सामान इस पे लदा हुआ है इसको यहाँ से कैसे हटाना है। इस पे यहाँ पे कू बोलती है कि ड्रैगन की स्पेशलिटी होती है बहुत भारी सामान उठा सकते हैं, तो मैं मदद कर दूँगी। जिसपे यहाँ पे डियोने इन सबको थैंक्स कहती है एंड बोलती है थैंक यू तुम मेरी मदद कर रहे हो। बाकी नेक्स्ट सीन में ब्लेड सोच रहा होता है कि किस बेचारे की यहाँ पे घोड़ा गाड़ी में का ये जो सामान है वो फंस गया है। लेकिन नेक्स्ट सीन में उसे मालूम पड़ता है कि ये जो सामान था ये किंग का था। एंड ब्लेड बोलता है कि इस मनोज के सामान को लाने के लिए मैंने इतनी मेहनत करी। बाकी यहाँ पे डियोने जो होती किंग के सामने झुक के बोलती है कि मेरे को दिया हुआ काम मैंने पूरा करा एंड आगे कोई आदेश हो तो मेरे को बताइए। इस पे किंग यहाँ पे बोलता है कि आज से तुम इस अकेडमी की टीचर होने वाली हो। जिसको सुन के ब्लेड और एमरेस का यहाँ पे हालत खराब हो जाते हैं और बोलते हैं ये है यहाँ की टीचर। बाकी यहाँ पे किंग ब्लेड से बोलता है कि तुमको तो अंदाज़ा होगा ही कि डियोने कितनी ज़्यादा पावरफुल है। जिसमें ब्लेड बोलता है हाँ मेरे को अंदाज़ा है। जिसपे यहाँ पे डियोने बोलती है कि मेरे को ये ऑर्डर मंजूर है एंड वो ब्लेड और पार्टी से बोलती है कि आज से मैं तुम सबकी टीचर होने वाली हूँ। फिर यहाँ पे डियोने को थोड़ा सा अजीब लगता है कि वो ग्रेट हीरो को यहाँ पे टीच करने वाली है एंड वो थोड़ा बहुत शर्माती है। जिसपे ब्लेड बोलता है कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो मैं ज़्यादा दिन तक बच नहीं पाऊँगा, ये मेरी पोल पक्का खोल देगी। बाकी नेक्स्ट सीन में हम लोग को दिखाया जाता है कि सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पे जमा करा गया है एंड उन सबका यहाँ पे अजीब सा मुँह बना हुआ है कि ये कौन है, ये हमें क्या सिखाएगी। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है डियोन एकदम सीरियस मोड में आ चुकी है एंड वो अपना भाला लेके यहाँ पे आयरन के बड़े बड़े ब्लॉक्स की तरफ़ एकदम दौड़ती चली जा रही है एंड भाई और वो उस आयरन ब्लॉक्स एकदम बीचों बीच उसको मेल्ट करते हुए आगे निकलती है। भाई ये देखने के बाद तो इन लोग का मुँह खुला खुला था कि कितनी पावरफुल हो सकती है। चार सेकंड्स के अंदर वो इस तरह के काफ़ी आयरन ब्लॉक्स के अंदर से एकदम मेल्ट करते हुए निकलती है। एंड यहाँ पे सोफी बता रही होती है हम लोग को कि सोफी को यहाँ पे पहले लगता था कि ये जो ब्लॉक्स है इसको कोई भी तबाह नहीं कर सकता, लेकिन अब उसका ये वहम चूर चूर हो चुका है। अब हमें दिखाया जाता है कि जो वो ब्लॉक्स थे ना वो मेल्ट तो हो ही रहे थे, लेकिन पूरा पूरा यहाँ पे लावा टाइप के बन गए थे, मतलब पूरा ब्लॉक ही यहाँ पे लावा बन गया। एंड कुछ सेकंड्स के अंदर डियो ने यहाँ पे सारे के सारे आयरन ब्लॉक्स को मेल्ट कर देती है पूरी तरह से। और फिर वो बोलती है कि मैं पूरी तरह से तरोताजा हो चुकी हूँ। एंड वो सबसे कहती है कि चलो अब आज की टीचिंग क्लासेस स्टार्ट करते हैं। एंड सबका मुँह यहाँ पे देखने लायक था क्योंकि सब पहले से हैरान रखे हैं कि इतना पावरफुल अपोनेंट हम लोग कैसे फेस करेंगे। एंड फिर हमें मालूम पड़ता है कि डियोने जो है ना वो यहाँ पे बड़ी बड़ी जो जंग होती है किंगडम की उसमें लीड रोल प्ले करती है। जिसको सुनने के बाद यहाँ पे एवरेज शॉक होते हुए बोलती है क्या तुम जर्नल हो, जिसको सुनने के बाद वो बोलती है हाँ मैं हूँ। एंड भाई ये सुनने के बाद तो सबके सामने उसका दबदबा एकदम से बन जाता है एंड सब उससे डरने लगते हैं हल्का हल्का। और डियोने बोलती है इतनी भी कुछ बड़ी बात नहीं है, ग्रेट हीरो के सामने तो मैं कुछ भी नहीं हूँ। एंड यहाँ पे पता नहीं क्यों ब्लेड उसको ऐसा इशारा करके बोलता है कि ये चुप रहो। अब यहाँ पे एवरेज पूछती है कि क्या तुम ग्रेट हीरो के साथ काम करती थी, जिसपे डियोने बोलती है हाँ मैं करती थी। और फिर वो ब्लेड को देखते हुए बोलती है कि ये एक आम इंसान मतलब ब्लेड और एक जर्नल मतलब ने यहाँ पे फ्रेंड्स कैसे हो सकते हैं। आखिर नेक्स्ट में दिखाया जाता है कि ब्लेड यहाँ पे कुको नहला रहा होता है, उसके बाल यहाँ पे शैम्पू कर रहा होता है और उसके बगल में यहाँ पे डियोन ने मसाज का यहाँ पे मज़ा ले रही होती है और वो बोल रही होती है कि ऐसे तो मैं ठंडे पानी में नहाती हूँ, लेकिन ये भी बुरा नहीं है। इसके बाद उससे एक लड़की पूछती है कि ए तुम ब्लेड को जानती कैसे हो? जिसमें यहाँ पे डियोने बहुत सीरियस होकर बोलती है कि मैं ब्लेड को नहीं जानती, मैं तो उससे कल ही मिली थी। और एमरिस बोलती है, लेकिन तुमने तो कल बोला था कि ब्लेड और तुम बहुत पुराने दोस्त हो। और यहाँ पे वो लोग उससे जिद करने लगते हैं कि बताओ ना कैसे ब्लेड पहले कैसे था। एंड वो फोर्स हो रही थी। अब ये सब जो बातें है ना, वो बगल वाले बाथरूम तक आ रही थी एंड ब्लेड सुन के बोल रहा था कि ये सब क्या बातें कर रहे हैं। एंड बहुत ज़्यादा होने के बाद वो वहीं पर चले आता है एंड बोलता है कि अब तुम लोग बात करना बंद करोगे। और यहाँ पे बाकी लड़कियाँ बोलती है, बस हमने इसका सीक्रेट निकलवा ही लिया था। एंड ब्लेड बोलता है कि तुम लोग क्या बात कर रहे हो? इसके बाद यहाँ पे डियोने उसको सबको बताने लग जाती है कि ब्लेड जब उससे मिला था तो वो एक पाँच साल का बच्चा था। और जैसे उसको ब्लेड चुप करवाने वाला होता है, पीछे से मावा के उसका मुँह पकड़ लेती है बोलती है कि मुझे जानना है कि ब्लेड जब मेरी एज का था तो वो कैसा था। इसके बाद यहाँ पे डियोने सबको बताती है कि ब्लेड जब उसको मिला था ना तो वो बहुत ज़्यादा जंगली टाइप का था, वो एक ह्यूमन बिहेवियर नहीं जानता था। वो बताती है कि वो एक जानवर की तरह था, उसको बोलना भी नहीं आता था। एंड उसने तो मेरे को एक घोड़ा समझ लिया था, लेकिन वक्त के साथ सब कुछ सही हो गया एंड मैं ग्रेट हीरो के असिस्टेंट बन गई। और यहाँ पे एमरिस बोलती है ओ माय गॉड ग्रेट हीरो के असिस्टेंट ये तो काफ़ी बड़ी अचीवमेंट है। यहाँ पे डियोने बोलती है हाँ मुझे पता है ये बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है। हम दोनों साथ में लड़ने जाते थे हर जंग। अब यहाँ पे सोफी यहाँ पे ब्लेड से कह रही होती है फिक्र मत करो, किसी को नहीं पता कि तुम्हारी बात हो रही है। एंड ब्लेड फिर भी यहाँ पे पानी के अंदर छुपा होता है। अब यहाँ पे डियो ने बता दिया कि जब ग्रेट हीरो यहाँ पे डीमन किंग से लड़ने गया तो उसने मेरे को पीछे छोड़ दिया। शायद से मैं उस टाइम कमज़ोर थी, लेकिन उस टाइम से मैं हमेशा प्रैक्टिस करती आई हूँ ताकि मैं ताकतवर बन सकूँ। फिर यहाँ पे सोफी बता दी, फिक्र मत करो, कोई पहचान नहीं पाएगा कि तुम्हारी बात हो रही है। एंड ब्लेड होता है, सच में ऐसा तुम्हें लगता है? अब यहाँ पे सोफी बोलती है, वैसे भी तुम ग्रेट हीरो हो, ये सिर्फ़ मेरे को पता है। एंड ये हमारा एक छोटा सा सीक्रेट है। इसमें ब्लेड यहाँ पे सोफी बताता है कि नहीं, माओ ने देखते ही पहचान लिया था कि मैं यहाँ पे ग्रेट हीरो हूँ। नेक्स्ट में दिखाया था कि एमरेस्ट और ब्लेड यहाँ पे शॉपिंग करने आए हैं, जहाँ पे एमरेस्ट प्लेस से पूछ रही है यहाँ पे डियोनी को खाने में क्या पसंद है, जिसपे ब्लेड बोलता है हाँ वो कैबेज बहुत ज़्यादा पसंद करती है। एंड फिर हम लोग को यहाँ पे इमेज दिखाई जाती है जहाँ पे डियोनी कैबेज खा रही होती है एंड वो खाते हुए बहुत ज़्यादा फनी दिख रही थी। अब यहाँ पे एमरेस्ट बोल रही होती है कैबेज हाँ सेंस भी बनाता है क्योंकि उसे कैबेज पसंद होगी। और उतने में ही यहाँ पे एक ऊपर बहुत ही जाइंट बर्ड टाइप की आती है, इसको देख एमरेस्ट बोलती है सिमर्क ये यहाँ पे क्या कर रहे हैं? और ब्लेड बोलता है क्या शिमर क्या? एंड एमरेस्ट बताती है कि हाँ ये शिमर्क्स हैं, ये इस डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ़ और सिर्फ़ चार हैं एंड काफ़ी ज़्यादा रेयर होते हैं। इसमें यहाँ पे ब्लेड बोलता है कैसे फिनिक्स टाइप के? इस पे एमरेस्ट बोलती है हाँ कुछ उसी तरह से। बाकी यहाँ पे एक जो जाइंट बर्ड होता है इनकी तरफ़ हमला कर देता है और यहाँ पे ब्लेड एमरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए लेफ़्ट साइड को यहाँ पे धक्का देता है, लेकिन एमरेस्ट इस चीज़ को भी इंजॉय कर रही थी, पता नहीं क्यों। हमें दिखाया जाता है कि जाइंट बर्ड जो है वो बहुत ज़्यादा अनकंट्रोलेबल हो गया, उसने हर चीज़ें तहस नहस मचा दी है चारों तरफ़। एमरेस्ट जैसी अपनी स्वॉर्ड को यहाँ पे छूती है वैसे ही जाइंट बर्ड उसे एक बहुत ही किलर लुक देती है एंड उसके बाद वो उड़ के चली जाती है, जिसकी वजह से भाई एमरेस्ट यहाँ पे पूरे के पूरे बाल खराब हो जाते हैं। और यहाँ पे एमरेस्ट बताती है कि ये जनरली जो है ह्यूमंस को अटैक नहीं करते, कुछ तो गड़बड़ है। फिर हम लोग देखते हैं कि एक बैलगाड़ी को इसने तहस नहस करा था, लेकिन इसने किसी भी ह्यूमन को यहाँ पे हार्म नहीं पहुँचाया था। और यहाँ पे ब्लेड बोलता है कि बैलगाड़ी से मेरे को कोई मनुष्य की याद आ रही है। फिर हम लोग देखते हैं कि वो मनुष्य और कोई नहीं किंग होता है। फिर हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है किंगडम का, जहाँ पे ब्लेड एमरेस्ट एंड सब लोग आए रहते हैं पूछने के लिए ये सब क्या हो रहा है। एमरेस्ट यहाँ पे दरवाज़ा खोल के आती है, वो बोलती है कि ये सब क्या हो रहा है। किंग बोलता है क्या हो गया। एमरेस्ट बोलते है ये जो सीमर्क्स है ये सब जगह अटैक क्यों कर रहे हैं एंड वो जो यहाँ पे बैलगाड़ी थी उसके अंदर ऐसा क्या था। अब यहाँ पे ब्लेड भी पीछे बोलता है अब चलो ज्यादा बहाने मत बताओ, बता दो। इस पे किंग बताता है ज्यादा कुछ नहीं था, उसके अंदर बस शिमर्क्स के एग थे। अब यहाँ पे ये दोनों का दोनों का मुँह देखने लायक था। बोलते हैं, अरे पागल हो क्या? तुमने एक शिमक का एग चुरा लिया। किस लिए? ये तो पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात है। इसपे यहाँ पे किंग बोलता है, अरे मैंने चुराया नहीं है, मैंने तो बस थोड़ा उधार लिया है, मैं वापस कर दूँगा उनको। इस पे भाई ये दोनों इन दोनों बहुत ज्यादा गुस्सा हो रहे होते हैं। और यहाँ पे किंग के असिस्टेंट किंग से कहते हैं कि अब चलो ज्यादा मत बोलो, अब इनको सच्चाई बता दो। इसके बाद यहाँ पे किंग इन लोग को सच्चाई बताता है कि एक्चुअली शिमक्स का जो एग होता है ना, वो बहुत ज्यादा प्रिजर्वेटिव होते हैं। उनको अगर हैच करवाना है ना तो उस प्लेस की जहाँ पे भी वो लोग एग को लेकर रहे हैं वहाँ पे टॉपेस्ट ट्री पे उसको रखना पड़ता है सबसे ऊपर। और जब उनका हैचिंग टाइम होता है तो उस टाइम यहाँ पे सनसेट होना चाहिए एंड सनसेट के टाइम में वो हैच होते हैं एंड वो जी पाते हैं। और वो बताता है कि लगता है कि शिमक्स होते ना, ये नए हैं, ये न्यूबीज है, ये लोग फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ कर रहे हैं, इसलिए इन लोगों ने बहुत ही गलत जगह पर नेस्ट बनाया था, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। इसके बाद एमरेस बोलती है कि ये पागल हो चुका है। एंड यहाँ पे किंग बोलता है कि अब तुम लोगों को ये सब पता है तो अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम उन एग्स को अच्छे से हैच होने में मदद करो। उसके बाद वो पूछते हैं कि इसके लिए कितना टाइम बाकी है, और किंग बोलता है कल। और वो बोलते हैं कल, अरे पागल हो गया। अब हमें नेक्स्ट डे दिखाया जाता है जहाँ पे एमरेस बोल रही होती है सबसे कि सब लोग तैयार हो गया। हमें दिखाया जाता है कि इन लोगों ने सारे स्टूडेंट्स को वापस से जमा कर लिया है एंड ऊपर यहाँ पे दोनों दोनों शिमर्स जो है यहाँ पे उड़ रहे हैं, जैसे वो उसी एग को तलाश कर रहे हो। और हमें बताया जाता है कि वो एग जो है इन लोगों ने एक यहाँ पे लिफ्ट टाइप की चीज में रखा है एंड इन लोगों का प्लान है कि ये लोग शिमक को यहाँ पे डिस्ट्रैक्ट करेंगे एंड जैसे सनसेट होने वाला होगा इस एग को ये लोग टॉप पे ले जाएंगे कैसल के एंड भाई वहाँ पे ये हैच हो जाएगा एंड प्लान सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पे ब्लेड बोलता है कि तुम सब अपने ऊपर भरोसा रखना, तुम लोगों ने अगर एक ड्रैगन का सामना कर लिया तो ये तो एक शिमक्स है। इस पे ये दोनों बोलते हैं कि लेकिन हमको अपने ऊपर भरोसा नहीं है, हमें पता है कि हम इसका सामना नहीं कर पाएंगे। और ब्लेड बोलता है फिक्र मत करो, मेरे को तुम सबके ऊपर भरोसा है। इसको सुन के सबके अंदर कॉन्फिडेंस आता है एंड वो बोलते हैं चलो ठीक है देखा जाएगा। नेक्स्ट में हम लोग का दिखाया जाता है एक बैलगाड़ी इन लोगों ने फिर से रख दी है खाली जगह पे, इसमें वो एक शिमक आता है और अटैक करता है, पूरा पूरा पंजा मार देता है उस पे। और ये देखिए ये लोग बोलते हैं कि फिक्र मत करो, हमने सबको पहले यहाँ से हटा दिया था सारे के सारे लोगों को। बाकी यहाँ पे लियोनार्ड जो होता है ना यहाँ पे अपनी ड्रिल के साथ अटैक करता है और भाई वो फुल पावर के साथ अटैक करने जा ही रहा होता है, लेकिन जैसे ही वो अटैक करने वाला होता है यहाँ पे शिमक उड़ जाती है एंड उसका यहाँ पे हमला मिस हो जाता है एंड वो नीचे गिर जाता है। नेक्स्ट सीन में वो शिमक नीचे आ जाता है एंड तबाही मचाना शुरू कर देता है चारों तरफ से। एंड जैसे ही वो इस लड़के को मारने वाला होता है सामने इसका एक लड़का जाता है, बोलता है कि फिक्र मत करो, हम सब इसका डट के सामना करेंगे। नेक्स्ट सीन में उसकी तलवार वो उठा के फेंक देता है, जिसके बाद ये दोनों भागते हुए दिखाए जाते हैं। एंड ये लोग बोले थे ये तो काफी ज्यादा पावरफुल है। अब यहाँ पे ब्लेड बोलता है कि ये अब हमारी बारी है, सब लोग तैयार हो, जिसपे सब लोग बोलते हैं हाँ हम तैयार है। और हमें दिखाया जाता है कि ये लोग आयरन की रोप से इसको बांध देते हैं चारों तरफ से एंड ये बहुत ज्यादा बेकाबू हो रहा था, लग नहीं रहा था ये उड़ पाएगा, लेकिन भाई ये कुछ ज्यादा ही अलग ही बंदा था। ये अपना पूरा दम लगाता है एंड जो घर होते हैं उनको लेके उड़ जाता है साथ में। अब ये देखने के बाद इस बंदे का तो दिमाग फट गया था क्योंकि ये सब इसी का प्लान था एंड ये बोला था ये तो इम्पॉसिबल है। अब हमें दिखाया जाता है कि वो बंदा पूरे पूरे घर लेके साथ में उड़ गया और ब्लेड बोला था फिक्र मत करो, हम सबने बहुत अच्छा काम करा, अब एटलीस्ट उसकी स्पीड जो है वो स्लो हो गई होगी। अब यहाँ पे दिखाया जाता है जो घायल लोग थे उनको ये लोग हील कर रहे होते हैं, लेकिन तब यहाँ पे दूसरा यहाँ पे शिमग आ जाता है जो कि रेड कलर का था। अब भाई ये भी काफी ज्यादा गुस्से में लग रहा था, लेकिन यार यहाँ पे कू बोलती फिक्र मत करो, इसका सामना मैं करूंगी। एंड वो अपने यहाँ पे फायर ब्लास्ट मारने लग जाती है, जिससे यहाँ पे धुआं तो निकलता है लेकिन उसको कोई भी फर्क नहीं पड़ता है एंड वो और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। अब यहाँ पे ब्लेड बोलता है मरिया से कि अब तुम्हारा टाइम है, अपने बाल खोलो एंड इसको बताओ कि तुम क्या चीज हो। इसके बाद भाई वो जो होती है यहाँ पे माओ में चेंज हो जाती है और बोलती है कि अब तुम डीमन किंग से लड़ने वाले हो। एंड वो बहुत ही तगड़ा यहाँ पे थंडर शॉक देती है शिमक को, जिसके बाद भाई उसको झटका तो लगता है लेकिन भाई उसके बाद भी उसको कुछ नहीं होता। एंड यहाँ पे ये देख के माओ बोलती है कि ओके तो तुम मेरा ये अटैक झेल पाए।
मतलब तुम में सच में दम है। इसके बाद यहाँ पे एमरेस अपना डिमोनिक फॉर्म लेती है एंड वो बोलती है कि ये लो, अभी ये मेरी बारी है। एंड उसको पूरी तरह से आग से यहाँ पे जला डालती है। लेकिन उसकी पावर खत्म होने के बाद वो नीचे यहाँ पे लैंड करती है एंड वो अपने सामने पुडिंग का यहाँ पे पोस्टर देखती है और अंदर जाके वो पुडिंग को खाती है। इसके बाद बोलती है कि अब मेरे पास वापस एनर्जी आ चुकी है एंड फिर से वो हमला करने चली जाती है। अब ये सब करते हुए शाम हो चुकी थी एंड अब जो एग था ना उसको ऊपर ले जाया जा रहा था कैसल की ताकि उसको हैच करा जा सके। अब यहाँ पे सब लोग यहाँ पे इकट्ठा हो चुके थे एंड ब्लेड बोला था, तुम सबको थैंक्स, हम सबने बहुत ही मेहनत करी है एंड नाउ ये टाइम है एग को हैच करवाने का। अब भाई ये जो एग होता है ना वहीं पे जाके फंस जाता है, वो ऊपर जा ही नहीं रहा था कार्गो से। और सामने से यहाँ पे शीमक भी आ रहा होता है तो यहाँ पे सब लोग बोलते हैं ब्लेड से कि तुम जाओ उस एग को ऊपर पहुंचाओ, हम इसे देख लेंगे। इसे सुनकर यहाँ पे ब्लेड को अपने पुराने दिन याद आते हैं जब वहाँ पे ग्रेट हीरो हुआ करता था, उस टाइम भी कुछ ऐसा ही होता था। एंड ब्लेड ये सब सोच के यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे सोच में चल जाता है। इसके बाद एम्ब्रेस बोलती है फिक्र मत करो ब्लेड, तुमने बोला था ना कि तुम्हें हम पे भरोसा है तो हम पे भरोसा रखो और जाओ। इसको सुन के ब्लेड यहाँ पे भागने लगता है वॉल के ऊपर एंड फिर उसको भागने में डिफिकल्टी हो रही होती है तो और तेज भागता है एंड कहता है मुझे नहीं पता था कि अगर मैं ग्रेट हीरो पावर नहीं यूज करूँ तो मेरे को इतनी ज्यादा डिफिकल्टी होगी। तभी पीछे से यहाँ पे डियोने आ जाती है एंड बोलती है कि मास्टर अभी मेरी बारी तुम्हारी हेल्प करने की, एंड वो उसको अपने ऊपर बैठा के यहाँ पे वॉल के थ्रू चलते हुए ऊपर ले जा रही होती है। यहाँ पे ब्लेड बताता है कि जब मैं ग्रेट हीरो हुआ करता था तब मेरे साथ कोई नहीं था, मैं एक सोलो बंदा था, लेकिन अब मेरे पास बहुत ढेर सारे फ्रेंड्स हैं तो मैं इस बार अकेला नहीं हूँ। और वो बोलता है डियोने से कि तुम भी मेरी फ्रेंड हो। अब वो लोग यहाँ पे उस एग के पास पहुंच जाते हैं जिसको ब्लेड यहाँ पे किस खाने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो काफी ज्यादा हैवी होता है। इसके बाद यहाँ पे डियोने बोलती है कि ये कस के पकड़ना, और वो ब्लेड और उस एग को लेके दोनों के साथ में ऊपर चढ़ने लग जाती है। एंड वो कैसल के ऊपर कैसे वैसे करके आ ही जाते हैं। एंड ब्लेड बोलता है डियोने से ऐसा वापस मत करना। ऊपर इन लोग का किंग वेट कर रहा होता है, वो बोला होता है कंग्रेचुलेशन तुम लोग ऊपर आ चुके हो। अब हमें दिखाता है कि एक यहाँ पे श्रीमक जो होता है इन लोग की तरफ बड़े ही गुस्से में बढ़ रहा होता है, जैसे लग रहा होता है कि मार ही डालेगा उसको। किंग बोला होता है कि अब ये मेरी बारी है इसको दिखाने की कि मैं क्या चीज हूँ। और वो सामने जाके कुछ तो मंत्र पढ़ने लग जाता है और ब्लेड उसको पीछे जाके बोलता है अरे पागल नीचे आ जा, एक हवा को झुकाएगा तो उड़ जाएगा। और सामने से यहाँ पे वो श्रीमक और भी ज्यादा गुस्सा हो चुका था, उसकी आंखें यहाँ पे लाल हो चुकी थी एंड भाई वो एकदम गुस्से में आगे बढ़ रहा था। किंग यहाँ पे देख के बहुत ज्यादा डर गया था, अरे भैया लगता है आज तो मौत आएगी। ब्लेड यहाँ पे उस एग को संभाल रहा होता है ताकि वो उस एग को ना ले जा पाए। एंड यहाँ पे उसी टाइम सोफिया जाती है एंड वो उस टाइम को स्टॉप कर देती है एंड वो बोलती है ज्यादा देर नहीं, मैं इसको सिर्फ पांच सेकंड रोक सकती हूँ। ब्लेड बोलता है उतना टाइम काफी होगा और यहाँ पे अपने स्वॉर्ड से वो ड्रैगन टेक्निक यूज करता है जिससे यहाँ पे उस शीमक को काफी डैमेज होता है, वो नीचे गिर जाती है। अब हमें दिखाई देता है जो एग होता है ना वो यहाँ पे शेक करने लग जाता है एंड फाइनली ये एग हैच करता है। इसके अंदर से यहाँ पे दो यहाँ पे शिमक्स निकलते हैं। जिसको देख के ब्लेड बोलता है कि अच्छा इसलिए इतना भारी था क्योंकि इसके अंदर दो शिमक्स थे। अब यहाँ पे वो दोनों के दोनों ब्लेड को देख रहे होते हैं। ब्लेड बोल रहा होता है कि मेरे को क्यों देख रहे हैं ये। इस पे सोफी बताती है कि अब ये दोनों तुम्हें अपना पेरेंट्स समझ रहे हैं। अब ये सुन के एमरेस बोलती है ये क्या हो गया, वो कम थी कि ये दोनों शिमक्स भी अब इसको पेरेंट्स समझने लग गए। बाकी कुछ मंथ्स के बाद का हमें टाइम दिखाया था जब यहाँ पे एम्ब्रेस्ट और ब्लेड इन्हीं शिमक्स का यहाँ पे फ्लाइंग टेस्ट करवा रहे होते हैं और यहाँ पे इनके जो पेरेंट्स थे मतलब बड़े वाले शिमक्स वो भी इनको देख के खुश दिख रहे थे। बाकी ये भी एपिसोड एंड हो जाता है। गाइस तुम लोग को ये एपिसोड कैसा लगा कमेंट्स में बताना। एंड अब यार रेगुलर वीडियोस आएंगे तो सब्सक्राइब कर दो। एंड ये मिलता होगा नेक्स्ट टाइम वीडियो में। Till then good bye.